Hello and good morning everyone, सुप्रभात, नमस्ते, कैसे हैं आप सभी? मैं आशा करता हूं आप सभी अच्छे होंगे, अपना ध्यान रख रहे होंगे और मन लगाकर पढ़ाई भी कर ही रहे होंगे। वेरी गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसी चल रही है आप सभी की पढ़ाई? आज दोस्तों 18 अप्रैल है और 18 अप्रैल में the Hindu newspaper में जो भी इंपॉर्टेंट आर्टिकल हैं उन सभी को हम क्या करने वाले हैं, डिस्कस करने वाले हैं। तो एक बार जल्दी से कमेंट कर दीजिए, ऑडियो और वीडियो दोनों चीजें क्लियर हैं तो जल्दी से फटाफट से आगे बढ़ा जाए। तो 18 अप्रैल, तो आगे बढ़ते हैं फटाफट से आज के इंपॉर्टेंट कोट को देखते हैं, दिन की शुरुआत करते हैं। मैं कई बार इसके बारे में आपसे कहता रहता हूं कि एक कई बार ना बच्चे सिर्फ मोटिवेशन के पीछे भागते हैं कि भाई हमें मोटिवेशन मिलनी चाहिए, हमें जब तक मोटिवेशन नहीं मिलेगी हम अपनी तैयारी को शुरू नहीं करेंगे। तो मैंने कई बार इस चीज को बार बार दोहराया है कि मोटिवेशन आपको एक बार शुरू करने में हेल्प कर सकता है, बट वो कंसिस्टेंसी जो है, जो डिसिप्लिन है, वो बिल्ड करने में हेल्प नहीं कर सकता। जब तक आप अपने दिमाग को कंट्रोल नहीं करना सीखेंगे, क्योंकि देखिए मैं इस चीज को दोहरा रहा हूं कि आराम हर किसी को पसंद है, चाहे वो मशीन हो चाहे वो इंसान हो, कोई भी। तो वहां पर यह बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप अपने दिमाग के हिसाब से नहीं चलें, बल्कि दिमाग आपके हिसाब से चलें। सेल्फ डिसिप्लिन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, प्लीज इस चीज को समझने की कोशिश करिए कि जब तक आपके पास में सेल्फ डिसिप्लिन नहीं होगा दोस्तों, आप किसी भी चीज को अचीव नहीं कर सकते हैं। यही चीज मैं बार बार कह रहा हूं कि self discipline starts with the mastery of your thoughts. If you don't control what you think, you can't control what you do. जो सोच रहे हो वही अगर आप कंट्रोल नहीं कर पाओगे तो जो काम कर रहे हो उसको कैसे कंट्रोल करोगे? ये तो वैसे ही हो गया कि आपके हाथ में गाड़ी है, स्टीयरिंग व्हील है और जहां मर्जी चाहे उधर की तरफ जाता जा रहा है। और कल ना ये बात मैंने बहुत ही सोच समझ कर लिखा था कि ये मैं बच्चों के साथ में जरूर शेयर करूंगा। बहुत सारे बच्चे एंट्री वीडियो, इन्होंने ये कह दिया, आजकल वो भी चल रहा है कि मुझे सिर्फ बुक्स ला के दो, मैं सारे एग्जाम निकाल दूंगा या दूंगी, मैंने सिर्फ 4 घंटे पढ़ाई करी, दिन में 24 में से 48 घंटे पढ़ाई करके कैसे यूपीएससी का एग्जाम निकाला जा सकता है। ये सब चीजें दोस्तों एक तरीके का स्कैम है। कल ही मैं एक टॉपर के बारे में पढ़ रहा था और फिर मेरी किसी उनसे क्लोज जो जानकार है उनसे बातचीत हुई।
टॉपर बनने के बाद में आप जब एग्जाम निकाल लेंगे तो उसके बाद में कहानियां गढ़ दी जाती हैं, आप खुद अपने आप में बहुत बड़ी हवा हवाई वाली बातें बोल लेंगे, लेकिन टॉपर बनने से पहले का जो फेज है वो क्या मांगता है? परीक्षा निकालने के लिए मोटिवेशन से कहीं ज्यादा जरूरी है अनुशासन, डिसिप्लिन, वरना मोटिवेशन तो एक स्कैम है। तो आप एग्जाम निकाल लेना, उसके बाद में जो बोल बच्चन वाली वीडियो देखते हो उसको कर लेना, लेकिन पहले एग्जाम निकालो, उसके लिए डिसिप्लिन ज्यादा इंपॉर्टेंट है रादर देन ये मोटिवेशन। जी ठीक है, चलें। तो मैं आपको ये बता रहा था कि आज के इंपॉर्टेंट टॉपिक को सबसे पहले देखें, ये ग्रीन क्रेडिट प्रोग्राम है, ये प्रीलिम्स में इस बार आएगा, ठीक है। उसके बाद में ग्रेट इंडियन बस्टर्ड है, फिर रेन शॉक है, मिसिंग कॉलेजेस, और उसके बाद में हीट एक्शन प्लान। और इस सेशन के पीडीएफ हो या फिर the Hindu newspaper या फिर इंडियन एक्सप्रेस की पीडीएफ, ये सारी चीजें आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगी। और टेलीग्राम चैनल का नाम क्या है दोस्तों? टेलीग्राम चैनल का नाम है Prashant Tiwari. प्लीज नोट करिएगा, इसके साथ में किसी और चीज को फैन फॉलोइंग या कुछ करने की जरूरत नहीं है, आपको सिर्फ Prashant Tiwari सर्च करेंगे तो आपको ये मिल जाएगा, ठीक है, क्लियर है। चलें तो सबसे पहले कुछ क्वेश्चंस को देखते हैं। वैसे आज वीडियो की क्वालिटी सही है, मेरे ख्याल में तो बहुत अच्छी है, अब इससे ज्यादा और क्या किया जाए, ठीक है। 24 में से 48 दोस्त, 30 भी नहीं 48, ठीक है, ठीक है। चलें, सबसे पहला क्वेश्चन है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग, जो कि रिटर्न है, one unlike in some of the other democracies, what does it imply? Written constitution का मतलब क्या है? All the laws made by parliament are to be written down as a part of constitution. जो भी कानून बनाए जा रहे हैं पार्लियामेंट के द्वारा, उनको कॉन्स्टिट्यूशन में लिखना है। रिटन कॉन्स्टिट्यूशन का मतलब यह है। The form of government in India has been codified in the constitution to reduce the political and administrative conflict. Third option, only because of written constitution citizens are able to enjoy fundamental rights. जब भी ऐसा क्वेश्चन आए तो एक किसी एग्जाम्पल के साथ सॉल्व करने की कोशिश करा करिए हमेशा से। तो पहला ऑप्शन जो है दोस्तों वो गलत है, क्योंकि हर एक लॉ को कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में कोडिफाई करने की आवश्यकता नहीं होती है। अब जैसे फॉर एग्जांपल मान के सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट आया, या फिर मैं सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट छोड़ दीजिए, कोई भी लॉ, नॉर्मल लॉ ले लीजिए, कोई भी लॉ ले लीजिए, तो क्या उसको कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में अमेंडमेंट करके लिखना पड़ता है? नहीं। तो कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में अमेंडमेंट करके कॉन्स्टिट्यूशन में लिखने की हर एक लॉ को जरूरत, आवश्यकता नहीं है। तो पहले स्टेटमेंट क्या है? गलत है। क्या कह रहे? ऑल द लॉ, नहीं, थर्ड स्टेटमेंट अगर देखें कि चूंकि रिटन कॉन्स्टिट्यूशन है इसीलिए भारत में फंडामेंटल राइट्स हैं, तो भाई यूके में फंडामेंटल राइट्स हैं और यूके का तो क्या है, अनरिटन कॉन्स्टिट्यूशन है, तो ये क्या है, गलत है। सेकेंड स्टेटमेंट बिल्कुल सही है क्योंकि ये फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, कैसे सरकार चलेगी, क्या रिलेशन होगा, सब चीजें बता रहे हैं। ये एक तरीके से क्या करते हैं, रिस्ट्रिक्शन लगाते हैं कि भाई आपके पास में कोई आर्बिट्रेरी पावर नहीं है। एनसीईआरटी की अगर आप बुक पढ़ेंगे तो उसके अंदर में ये बहुत ही क्लियरली मेंशन है कि कॉन्स्टिट्यूशन के क्या-क्या फंक्शंस हैं, क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक है, वहीं से एक क्वेश्चन है। तो ये ओनली मतलब सेकंड स्टेटमेंट सिर्फ सही है, तो इसमें से सिर्फ एक ही स्टेटमेंट सही है ना, तो ओनली वन क्या हो जाएगा, ओनली वन इसका करेक्ट आंसर। क्लियर है? किसी को इससे रिलेटेड कोई डाउट कि सेकंड स्टेटमेंट ही इसकी सही है? नेक्स्ट क्वेश्चन है एक्सरसाइज डेजर्ट नाइट, मल्टीलेटरल या कह लीजिए मल्टीनेशनल ये एक्सरसाइज है, काफी सारे नेशंस इसमें भाग लेते हैं। तो एक्सरसाइज डेजर्ट नाइट कई बार आप सभी के सभी नेशंस को तो क्या करते रहते हैं, पढ़कर चले जाते हैं, ठीक है, ठीक है। और यहां पर आप इसको पढ़ेंगे कि किसके साथ में, ये एयरफोर्स की है या फिर आर्मी की है या फिर क्या नाम है इंडियन कोस्ट गार्ड, नेवी, किसकी है, ठीक है। क्या क्या सूर्य कह रहे हैं और ये धुआंधार तुक्का लगते हुए, बताइए एयरफोर्स की है, नेवी की है, डेजर्ट नाइट किसकी है? तो प्लीज याद रखिए हमेशा जब भी आप एक्सरसाइज पढ़ते हैं तो उसके साथ में हमेशा ये भी पढ़ लिया करिए कि किस विंग के साथ में ये एक्सरसाइज है दोस्तों, किस विंग के साथ में। तो उसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका, एयरफोर्स, ठीक है, क्या हो जाएगा, एयरफोर्स के साथ में, ठीक है, जिसमें और भी बहुत सारे नेशंस ने, फ्रेंच, स्पेस, सभी ने क्या किया था, इसमें भाग लिया था, यूएई एयरफोर्स, और इसका क्या था, जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी अच्छा क्वेश्चन है, कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया, चाहे गूगल का मामला हो, चाहे वो अभी मैरिज वाला जो था उससे रिलेटेड हो, competition commission of India constantly news में बना हुआ है, तो उसके बारे में देखते हैं। ये स्टैट्यूटरी बॉडी है एंड क्वासी जुडिशियल बॉडी है। क्वासी जुडिशियल बॉडी का मतलब क्या, इसके पास में जुडिशियल पावर भी है, ये क्या कर सकता है, एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शन तो करेंगी, साथ में इनके पास में पावर ये भी है कि क्या कर सकते हैं, किसी को भी समन भेज सकते हैं, किसी को क्या कर सकते हैं, आ, आ, अपने पास में पेश होने के लिए भी कह सकते हैं, ठीक है, ये सारी की सारी चीजें हैं। <coughs> तो बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या है, बताइए।
बताइए दोस्तों, इसका आंसर दीजिए। तो इसका क्या है, दोनों स्टेटमेंट सही है क्योंकि ये स्टैट्यूटरी बॉडी है। जी हाँ, बिल्कुल सही बात है। और ये स्टैब्लिश हुआ था under competition commission of India act 2002। बहुत इंपॉर्टेंट है, इस बार के प्रीलिम्स में ये क्वेश्चन आएगा ही दोस्तों, आएगा ही आएगा। तो सी इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोनों स्टेटमेंट सही हैं, ठीक है, क्लियर है। चलें, तो सी इसका करेक्ट आंसर है। प्लीज याद रखिए, कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया का बेसिक काम पता है क्या है, कि देश के अंदर में कंपटीशन खत्म ना हो। अगर कंपटीशन खत्म हो गया तो क्या होगा, इसका अल्टीमेट नुकसान किसको होगा, कंज्यूमर को होगा। एग्जाम्पल, एक दौर था जियो का, उस दौर से पहले थी नो टेलीकॉम कंपनियां, है ना। उसके बाद अब कितनी कंपनियां रह गई है, सिर्फ तीन। तो कंपटीशन धीरे धीरे खत्म हो जाएगा। अब जब कंपटीशन खत्म हो जाएगा तो क्या होगा मेरे प्यारे दोस्त, उसके बाद में जैसे नौ कंपनियां हैं, आप कहते हैं सब पहले करते थे ना, अरे सर जी अभी के अभी प्लान हमारा कैंसिल करो, आप सबने बड़ी धमकियां दी होंगी, वो पोर्ट कर देंगे, आज ही कर देंगे, कॉल के रेट कम करो। फिर उसके बाद अब क्या है, अब दे लो धमकी, तीन ही बचे हो, ठीक है। तो ये मोनोपोली और ये competition commission of India, please इस एक्ट के बारे में नोट रखिए, नोट करके रखिएगा, 2002 के तहत में ये स्टैब्लिश्ड है, ठीक है। नेक्स्ट है local self government can be best explained as exercise. ये यूपीएससी का ऑलरेडी प्रीलिम्स का क्वेश्चन है दोस्तों, बताइए इसका आंसर दीजिए, बताइए इसका आंसर दीजिए। लोकल सेल्फ गवर्नमेंट, बहुत से बच्चे कई बार क्या करते हैं, इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं, बहुत से बच्चे परेशान हो जाते हैं ऐसे क्वेश्चंस के अंदर में। ये बहुत कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, बहुत ही कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी का क्वेश्चन है। मेरे बच्चे प्लीज इस चीज को याद रखिएगा कि ये फेडरलिज्म से रिलेटेड नहीं है मेरे प्यारे दोस्त। फेडरलिज्म क्या है? फेडरलिज्म जब आप क्या कर रहे हैं, पावर को दो एंटिटीज के बीच में डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं। बट मेरे प्यारे दोस्त, मेरे प्यारे बच्चे, इस चीज को समझिए कि आपके जो लोकल गवर्नमेंट है वो स्टेट लिस्ट का ऑलरेडी हिस्सा है, ऑलरेडी हिस्सा है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन है। डायरेक्ट डेमोक्रेसी तो बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि यहां पर हम रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी करते हैं। हम किसी को चुनते हैं, फिर वो हमारे बेसिस पर क्या करते हैं, डिसीजन लेते हैं, यानी कि हमारे यहां पर हम इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी कह लीजिए हम करते हैं। ये भी क्वेश्चन कॉन्सेप्ट आ सकता है, ठीक है। तो याद रखिएगा, एक क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि फेडरलिज्म में किस किस को रखोगे, तो वहां पर यूनियन, आपका स्टेट एंड साथ में आपका लोकल गवर्नमेंट भी होगा। तो बहुत से बच्चे तीनों को लिखकर चले आएंगे, तो आपको यही दोनों चीजें लिखनी होंगी। इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? बी इसका करेक्ट आंसर होगा दोस्त, ठीक है।
एडमिनिस्ट्रेटिव डेलीगेशन क्या होता है? जैसे आप आईएएस हैं तो आप एडमिनिस्ट्रेटर हैं, तो आपको डेलीगेट कर दी जाएंगी पावर कि भाई आप क्या करिए, मेरे बिहाफ पर काम करिए, गवर्नमेंट के बिहाफ पर काम करिए। तो यहां पर तो इलेक्शन होता है, ये भी गलत, ये भी गलत, और फेडरलिज्म गलत है। तो सी क्या नाम है, ओ सॉरी, सी गलत, ए गलत, बी इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, सी का मतलब ये है एडमिनिस्ट्रेटिव डेलीगेशन। जैसे एग्जीक्यूटिव कौन, जैसे हम कहते हैं कि गवर्नमेंट चुनी हमने, अब हर समय गवर्नमेंट तो क्या में काम नहीं कर सकती, तो वो एडमिनिस्ट्रेशन को अपनी पावर क्या करते हैं, डेलीगेट करके रखते हैं। इसको हम डेलीगेशन बोलते हैं कि आप अपने बिहाफ पर किसी को पावर दे रहे हैं। तो जैसे डीएम एसडीएम साहब होते हैं, उनके पास में ये पावर होती है कि वो काम कर सकें। ठीक है, क्लियर है? तो बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब रोडामाइन ऑलरेडी पूछा हुआ क्वेश्चन है, और मैंने ये यूपीएससी का उस दिन मैं जब एक कोई की फैक्ट पढ़ा रहा था प्रीलिम्स के रिगार्डिंग, तब भी मैंने रोडामाइन बी के बारे में बात किया था। तन्मय जी, मैंने वैसे तो ऑलरेडी आपके साथ में कई बार डिस्कस किया है टाइट मॉनेटरी पॉलिसी के बारे में, और जस्ट मैंने कल भी बताया था, बट अभी भी मैं सेशन एंड होते समय पर तन्मय का क्वेश्चन है कि यूएस के अंदर में जो टाइट मॉनेटरी पॉलिसी होती है वो कैसे भारत के ऊपर में इंपैक्ट कर रही है, प्लीज हमें क्या बताइए, एक्सप्लेन करने की कोशिश करिए। वी विल ट्राई कि सेशन के एंड में, वरना फिर बच्चे बहुत सारी चीजें पढ़ चुके हैं ऑलरेडी। ठीक है, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर। रोडामाइन क्या होता है? बस खत्म, टाटा बाय बाय, हो गए, फिनिश। देखा, जो लपू झन्ने से टाइप के क्वेश्चन होते हैं उसमें तो बिल्कुल तुरंत आतंक मचा देते हैं मैसेज कर करके। थोड़ा सा सोचने वाला प्रश्न आ जाए, अरे भैया यहां पर अटेम्प्ट करने के मार्क्स थोड़ी कट रहे हैं, यहां पर नेगेटिव मार्किंग नहीं है, एटलीस्ट लॉजिक लगाने की तो कोशिश करो। तो मेरे दोस्त रोडामाइन कलर करने के लिए यूज होता है, खाने पीने के कलर करने के लिए भी इसका यूज, वैसे तो इसको कपड़े को क्या करने के लिए, डाई करने के लिए यूज होना चाहिए, लेकिन जानकारी ना होने के कारण में और पैसा इसका कम होने के कारण में बहुत सारे लोग कैंडी के अंदर में, बहुत सारे लोग चाउमीन के अंदर में, बहुत सारे लोग वो आपने लाल लाल सी चिली पटैटो देखे हैं, तो उस चिली पटैटो के अंदर में जो रेड कलर होता है, मंचूरियन में जो रेड कलर होता है, जो आपने वो बाल देखे होंगे बुढ़िया के बाल, हम तो भाई बुढ़िया के बाल ही बोलते हैं, वो कैंडी वैंडी तो अपने से बोला जाता नहीं था, हम तो बुढ़िया के बाल ही बोलते थे, उसमें भी जो कलर होता था, तो याद रखिएगा it is a synthetic dye used in various applications such as ink, textile and fluorescent microscopy. B इसका करेक्ट आंसर है। क्या है? बी इसका करेक्ट आंसर है।
<coughs> ठीक है, क्लियर। तो दोस्तों आज पांच में से कितने क्वेश्चन सही हुए आप सभी के? एंड आगे बढ़ने से पहले आप अगर यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं या फिर करना चाहते हैं तो आप StudyIQ IAS की इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। बहुत ही बेहतरीन अपॉर्चुनिटी है, चाहे आपका 2025 का बैच हो चाहे 2026 का बैच हो, ये सभी के सभी बैच आपको क्या करेंगे, हेल्प करेंगे बिल्कुल बेसिक से, जीरो से एडवांस लेवल तक प्रिपेयर करने में। आप यहां पर PRTLIVE code, please मेरे दोस्त आपको कोड हमेशा PRTLIVE ही यूज करना है, ठीक। चलें तो आगे बढ़ते हैं फटाफट से। ये मेरी ना इंस्टाग्राम आईडी है, प्लीज़ आप सभी यहाँ पर फॉलो कर सकते हैं। ये ट्विटर है, ये टेलीग्राम है, पीडीएफ इसकी यहीं पर शेयर कर दूंगा। तो चलें सबसे पहला क्वेश्चन देखते हैं। सेंट्रल गवर्नमेंट ने ग्रीन क्रेडिट प्रोग्राम के अंदर में कुछ चेंजेस किए हैं, कुछ ट्वीक किया है, जिससे क्या है इसका नाजायज फायदा ना उठाया जा सके, ठीक है। ईएमआई का भी ऑप्शन है इसके अंदर में, आप अपने हिसाब से उसको चूज कर सकते हैं कोर्स के अंदर में। चलिए अब कॉन्सेप्ट के ऊपर में पढ़ना शुरू करते हैं फटाफट से। तो आप सभी जानते हैं यूएई के अंदर में, पहले हमारे देश के अंदर में लाइफ इनिशिएटिव के तहत में एक इनिशिएटिव शुरू किया गया था, ग्रीन क्रेडिट प्रोग्राम। फिर जब दुबई में गए थे तो वहां पर क्या किया, इसको ग्लोबल लेवल पर भी क्या किया गया, पेश किया गया था, शुरू किया गया था। तो ये बेसिकली है क्या, तो जो ऑर्गेनाइजेशन है, प्राइवेट कंपनीज हैं, इंडिविजुअल्स हैं, उनको मोटिवेट किया जा रहा है कि आप ना पॉजिटिव एक्शन लेना शुरू करिए। किसके बारे में? एनवायरनमेंट के लिए। अभी तक हम क्या कहते हैं, भाई आप ये चीज मत करिए, ये चीज मत करिए, इससे एनवायरनमेंट को नुकसान हो रहा है। अब आपने कहा इसको हम थोड़ा सा पॉजिटिव पर्सपेक्टिव में जाते हैं कि आप ये चीज करिए, जैसे पेड़ लगाइए, ट्रीज को बचाइए, लेक का कंजर्वेशन करिए, ऐसे लिखे हुए आठ पॉइंट। <laughs> ये सब चीजें आप जब करेंगे तो क्या होगा, हमारा जो एनवायरनमेंट है, जो लैंडस्केप है, वो क्या होगा, बेहतर होगा। और इसका बेनिफिट आपको क्या मिलेगा, आपको क्रेडिट मिलेंगे और उस क्रेडिट का आप कई जगह पर यूज कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल कहीं पर आपका क्या नाम है, कंप्लायंस है कि आपको वहां पर क्रेडिट शो करना है, आप वहां पर ग्रीन क्रेडिट शो कर सकते हैं। इवन आप अपने कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के तहत में भी ग्रीन क्रेडिट को शो कर सकते हैं। मतलब आप समझ रहे हैं, जनरली पहले हम क्या कहते थे, भाई पेड़ मत काटो, ये हो गया क्या नेगेटिव कॉन्टेक्स्ट कि भाई पेड़ नहीं काटना चाहिए, इससे एनवायरनमेंट को नुकसान होगा। अब हम यहां पर दूसरी तरफ गए हैं, green credit, green credit programme है ये, जहां पर आप क्या कह रहे हो कि भाई पेड़ लगाओ, पेड़ लगाने से हमारा एनवायरनमेंट बेहतर होगा। समझ रहे दोनों के बीच में जो डिफरेंस है। तो मेरे प्यारे दोस्त, तो ग्रीन क्रेडिट प्रोग्राम बेसिकली ये था। अब एक ना बहुत बड़ी एक चिंता लोगों के मन में जाग गई बहुत सारे हमारे यहाँ पर आप जानते हैं हर चीज का जुगाड़ है। तो ये स्पेकुलेट करने लग गए कि यार लोग तो क्या करेंगे, पेड़ लगाएंगे। मतलब आप देखिए, सिर्फ पेड़ लगाना और एक नेचुरल इकोसिस्टम, एक लैंडस्केप को डेवलप करना, दोनों में बहुत बड़ा फर्क होता है। आप ये नहीं कह सकते जी मैंने 50 पेड़ लगाए थे, जो मेरी जिम्मेदारी थी क्या 500 पेड़ काटने के बाद में, आप सभी को पता होगा ना कि अगर कोई इंडस्ट्री कहीं के पेड़ को काटती है तो किसी दूसरी जगह पर वहां पर उनको क्या करना पड़ता है, पेड़ लगाने पड़ते हैं, अफॉरेस्टेशन करना पड़ता है। तो यहां पर इसके अंदर में कुछ चेंजेस किए गए। फॉर एग्जांपल कि कितने नंबर ऑफ पेड़ लगाओगे तभी आपको माना जाएगा। आप जब स्टेट उसको क्या करेंगे, देखेंगे, उसका वैलिडेशन करेंगे, तो स्टेट सिर्फ और सिर्फ ये ना देखें कि नंबर ऑफ पेड़ काउंट कर लिए, बल्कि और भी चीजें एनालाइज करें जिसके बेसिस पर क्या किया जाए, आपके जो ग्रीन क्रेडिट प्रोग्राम के तहत में जो क्रेडिट मिल रहा है वो मिले। समझ में आया? इन रूल्स को, इन नॉर्म्स को क्या किया गया, चेंज किया गया है। तो मेरे बच्चे समझ में आया ये एक टॉपिक, ये कॉन्सेप्ट समझ में आया दोस्त, जो क्या कह रहा हूं, जिसके बारे में बात करने की कोशिश कर रहा हूं। <clears throat> ठीक है, तो क्या कह रहा हूं मैं कि जैसे फॉर एग्जांपल आप यहां से चीज समझने की कोशिश करिए कि सबसे बड़ा कंसर्न यही था कि ग्रीन क्रेडिट प्रोग्राम का नेगेटिव तरीके से यूज किया जा सकता है। तो सबसे पहली बात तो ग्रीन क्रेडिट प्रोग्राम की डेफिनेशन समझ लीजिए, which encourages organisation and individual, individual organisation, ये क्वेश्चन आ सकता है कि सिर्फ ऑर्गेनाइजेशन के लिए नहीं, दोनों के लिए। किसके लिए? Invest in afforestation project in degraded forest land for green credit, यानी कि जो डिग्रेडेड लैंड है वहां पर आप क्या करेंगे, अफॉरेस्टेशन करेंगे, फॉरेस्ट लगाएंगे, तो वहां से क्या होगा, आपको ग्रीन क्रेडिट मिलेंगे। May encourage tree planting for financial gain, तो लोग क्या कर सकते हैं, ज्यादा से ज्यादा कोशिश करेंगे पेड़ लगाओ, जिससे क्या होगा, उनको फाइनेंशियल गेन होंगे, वो कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के अंदर में, टैक्सेशन एग्जेम्पशन के अंदर में उसको काउंट कर सकते हैं। तो याद रखिएगा, यूनियन एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री जो ओवरऑल कोऑर्डिनेटर है इस प्रोग्राम का, उन्होंने क्लैरिफाई किया है कि प्राइमेसी किसको दी जाएगी, रिस्टोरिंग इकोसिस्टम को। पूरे इकोसिस्टम को जो रिस्टोर करने की कोशिश की जा रही है उसको प्राइमेसी दी जाएगी, ना कि सिर्फ और सिर्फ पेड़ लगाने को। तो individual and companies can apply to Indian Council of Forestry Research and Education. ये ऑटोनॉमस बॉडी है किसके अंदर में, एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री के अंदर में, to pay to restore these forest. ठीक है, the actual afforestation will be carried out by state forest department. ये प्लीज नोट करिए, जो एक्चुअल फॉरेस्टेशन होगा वो कौन करेगा, स्टेट फॉरेस्ट डिपार्टमेंट करेगा।
दो साल के बाद में पेड़ लग गए, पेड़ लगने के दो साल के बाद में उसका इवैल्यूएशन होगा किसके द्वारा, आईसीएफआरई के द्वारा। और उसके बाद में क्या होगा, ग्रीन क्रेडिट मिलेगा कि भाई ग्रीन क्रेडिट मिलना चाहिए या नहीं मिलना चाहिए। <coughs> अब मेजर क्वेश्चन यही है कि आप उसको एनालाइज करें। प्राइमेसी का मतलब तरजीह देना, इंपॉर्टेंस देना। एक तरफ सिर्फ आपने पेड़ लगा दिए हैं, एक तरफ आपने ऐसे एफर्ट किए हैं जहां पर आप पूरे इकोसिस्टम को क्या करना चाहते हैं, इंप्रूव करना चाहते हैं। तो प्राइमेसी का मतलब ये होता है कि आप उसको इंपॉर्टेंस देंगे, ना कि सिर्फ और सिर्फ पेड़ लगाने। <coughs> शिवानी, मैं फिर आपको बता रहा हूं कि ग्रीन क्रेडिट प्रोग्राम एक पॉजिटिव डिसीजन है जहां पर आप प्रोएक्टिवली क्या कर रहे हैं, पार्टिसिपेट कर रहे हैं। अभी आपको कहा जाएगा, जैसे मैं फॉर एग्जांपल दूं कि भाई पानी वेस्ट मत करो। अब मैं इसकी जगह बोलने की बजाय मैं आपको दूसरे तरीके से बोल रहा हूं, बच्चे पानी को बचाओ, बच्चे एनवायरमेंट को नुकसान मत पहुंचाओ, बच्चे एनवायरमेंट को बेहतर बनाओ। समझ रहे, एक बोलने का तरीका जिसके कारण में आपको पॉजिटिव क्रेडिट मिलेंगे, ग्रीन क्रेडिट मिलेंगे, जिसका आप क्या कर सकते हैं, यूज करेंगे। क्या करेंगे, यूज करेंगे। अब वही दिक्कत है, जैसे जो एनवायरमेंट मिनिस्ट्री है इसका डाटा बनाएगी, पूरा का पूरा रजिस्ट्री बनाएगी, और ये जो बॉडी है ये इसके अंदर में पूरा का पूरा काम करने वाली है। अब मेन क्वेश्चन यही है, इसके जो एप्लीकेशन है, जो इंप्लीमेंटेशन है, ये कहा जा रहा है ये अपने आप में बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा। आप दो साल बाद कैसे एनालाइज करेंगे। अब यहां पर जो ह्यूमन का इंटरफेरेंस हो गया कि भाई आप एनालाइज करेंगे कि ये जो काम किया गया क्या इसके लिए क्रेडिट मिलना चाहिए नहीं मिलना चाहिए। अगर आपने मान के चलिए ह्यूमन का इंटरफेरेंस है तो कई बार वो out of the box settlement जो होता है वो वाले करके भी क्या किया जा सकता है, सिर्फ और सिर्फ लोग क्या करेंगे, पेड़ लगा देंगे और जो स्टेट की जो एंटिटीज हैं वो जाएंगी, कहेंगे जी हाँ इसको ग्रीन क्रेडिट मिलना चाहिए। तो वहां पर बहुत सारे लूप होल्स भी मिलते हैं जिनका मिसयूज भी किया जा सकता है। ठीक है, क्लियर है? तो आप समझ रहे हैं पहली बात ग्रीन क्रेडिट प्रोग्राम क्या होता है, जीसीपी पहली बात, इसको कौन इंप्लीमेंट कर रहा है भारत के अंदर में, ये सारी चीजें, ये सारी चीजें इसके बाद पढ़ने के बाद में आपको नेक्स्ट जो स्टेप पर पढ़ना है कि भाई इसके साथ में इशू क्या है। अब मैंने आपको जस्ट बताया कि इन क्रेडिट्स को कैसे क्लेम किया जा सकता है दो वे में। जैसे आप यूज कर सकते हैं इन क्रेडिट का it to comply with existing forest laws that required organisation which divert forest land for non forestry purpose to recompense by providing an equivalent amount of land. एक तो पर्पस क्या कर सकते हैं कि भाई आपने किसी फॉरेस्ट लैंड को यूज किया है नॉन फॉरेस्ट एक्टिविटी के लिए, आपने किसी फॉरेस्ट लैंड को काटा, वहां पर अपना सेटअप लगाया, तो ये आप सभी को पता होगा कंपनी के ऊपर जिम्मेदारी होती है कि आप दूसरी जगह पर क्या करें, वहां पर फॉरेस्ट को एस्टेब्लिश करें। तो एक तो उसके अंदर में इसका ग्रीन क्रेडिट को यूज किया जा सकता है। दूसरा क्या यूज किया जा सकता है, जो कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के तहत में जो आपको वहां पर रेटिंग चाहिए या क्रेडिट चाहिए या वहां पर गवर्नेंस के लिए, वहां पर आप क्या कर सकते हो, उसका यूज कर सकते हैं। समझ में आ रहा है आप सभी को? तो ये ये कहने की कोशिश कर रहे हैं, मिनिस्ट्री ने कहा है कि states must rely on to calculate what it would cost to restore a degraded forest land. अब ये डेफिनेशन अपने आप में बहुत वेग है। अब जब ये डेफिनेशन अपने आप में वेग है तो स्टेट्स के पास में एक बहुत बड़ा वाइड रेंज आ गया है कि भाई लैंडस्केप क्या है। मान के चले किसी स्टेट की <coughs> किसी प्राइवेट कंपनी के साथ में अच्छे संबंध हैं, तो वो ये कह सकते हैं कि आपने यहां पर पेड़ लगा दिया है, एक पॉन्ड खोल खोद दो, ये नेचुरल लैंडस्केप बन गया। दूसरी तरफ में क्या हो सकता है, कोई स्टेट एनवायरनमेंट को लेकर बहुत ज्यादा कंसर्न है, वो कहे भाई साहब पूरा इकोसिस्टम डेवलप होना चाहिए तभी। आप समझ रहे हैं ना, एक घर के बाहर में पेड़ लगा देना, डिफरेंस समझिए, और एक फॉरेस्ट का पूरा इकोसिस्टम उसको डिस्ट्रॉय करना, दोनों के बीच में बहुत बड़ा फर्क होता है। ये चीज मैं कई बार पढ़ाता हूं कि हमने क्या किया है, बेसिकली ये चीज समझने की कोशिश करिए, हमने ये कह दिया, एक तरीके से एम्पावर कर दिया है कि आप आइए, जो फॉरेस्ट की लैंड है उसको आप डिग्रेड कर सकते हैं, उसको यूज कर सकते हैं नॉन फॉरेस्ट एक्टिविटी के लिए, एंड उसके एवज में आप क्या करें, इसका दूसरी तरफ में इसका कंपनसेशन दे दीजिए। अब जो प्रॉफिट, जो कंपनी है जो प्रॉफिट अर्न कर रहे हैं उनके लिए कंपनसेशन देना ज्यादा इजी है। वो ऐसे सोचेंगे कि भैया यूज कर लो, कंपनसेशन दे देंगे। क्या करना है, पेड़ ही तो लगाने हैं, पेड़ लगा देंगे, अपने एम्प्लॉयज को बोलेंगे या किसी एजेंसी को हायर करेंगे, भाई साहब सारे के सारे क्या करिए 500 पेड़ लगा दीजिए। बट डिफरेंस समझिए दोस्त, एक पूरा हरा भरा जंगल वो खत्म हो जाना और वहां पर सिर्फ और सिर्फ पेड़ को लगा देना जिसको जंगल बनने में 20 साल, 10 साल, 15 साल लगेंगे, ये डिफरेंस है। समझने चीज। इंदिरा फर्स्ट पैरा सिर्फ ये कह रहा है कि अगर मान के चलिए आपको ग्रीन क्रेडिट मिले हैं तो आप उसका कैसे यूज कर सकते हैं। पहला, आप उसका यूज कर सकते हैं, अगर मान के चलिए मैं एक कंपनी हूं, मैंने क्या किया है, कहीं पर कोई फॉरेस्ट की लैंड को एक्वायर किया है, वहां पर अपना सेटअप बना लिया है, फॉरेस्ट को कट किया है, तो मेरे ऊपर में ये लीगल ऑब्लिगेशन होता है, फॉरेस्ट लॉ ये कहता है कि मुझे दूसरी जगह पर क्या करना है, जाकर सेटअप करना होगा, फॉरेस्ट लगाना होगा। तो वहां पर मैं इस क्रेडिट का यूज कर सकता हूं उस चीज को कंपनसेट करने के लिए, ठीक है। और दूसरी तरीके से मैं क्या यूज कर सकता हूं, जो मेरे ऊपर में कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है, जहां पर आप क्यों देखते हो कि प्राइवेट कंपनीज बड़ा पेड़ लगाते हैं, पेड़ लगाओ जंगल बनाओ, वो कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी जो उनके ऊपर में जिम्मेदारी दी गई है, आप सभी जानते होंगे कंपनीज एक्ट के तहत में मैंडेटरी है कि आपको अपने प्रॉफिट का सर्टेन परसेंटेज क्या करना है, एक्सपेंड करना है, किसके ऊपर में, अदर एक्टिविटीज में, कॉर्पोरेट के लिए, क्या में, सोशल एक्टिविटीज के लिए, तो वो उसके अंदर में उसको काउंट कर लेते हैं, ठीक है, समझ रहे हैं।
समझ रहे हैं ना ये चीज? अब इससे ज्यादा इसके अंदर में समय देने की जरूरत नहीं है दोस्तों, ठीक है, क्लियर। <coughs> मिनिस्ट्री ने एक और चीज चेंज किया कि 1100 पेड़ पर हेक्टेयर लगेंगे तभी उसको हम रिफॉरेस्टेड लैंडस्केप मानेंगे, और स्टेट के ऊपर में छोड़ दिया है कि वो स्पेसिफाई करें। तो ये चीज भी नोट कर लीजिएगा, 1100 पेड़, वरना पहले तो क्या होता 100 पेड़ लगा दो बात खत्म। <coughs> तो ये मैंडेटरी किया गया है कि भाई 1100 पेड़ पर हेक्टेयर लगेंगे तभी उसको हम क्या करेंगे, रिफॉरेस्टेशन में काउंट करना शुरू करेंगे। क्लियर है चीजें दोस्तों, मेरे प्यारे दोस्त? चलें, है ना, आगे बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट टॉपिक की तरफ देखना शुरू करते हैं। तो ग्रीन क्रेडिट प्रोग्राम का मतलब क्या है? एक ऐसा unit of incentive provided to individual और entities engaged in activities that deliver a positive impact on the environment. ये एक वॉलंटरी प्रोग्राम है जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा शुरू किया गया है, जिससे वो वेरियस स्टेक होल्डर को इंसेंटिवाइज कर रहे हैं कि वो एनवायरनमेंट को कंजर्व करने में, सस्टेनेबल प्रैक्टिसेस में क्या करें, हेल्प करें। This program is a part of broader life. Life campaign क्या है? लाइफस्टाइल फॉर एनवायरनमेंट। आप ऐसा लाइफस्टाइल लेकर चले जो एनवायरनमेंट को क्या करे, हेल्प करे, ठीक है। ग्रीन, ग्रीन क्रेडिट प्रोग्राम में एट टाइप ऑफ एक्टिविटी है, जैसे tree plantation, water management, sustainable agriculture, waste management, air pollution reduction, mangrove conservation. अब पता है ये आठ टाइप की हैं, लेकिन सबने ज्यादातर क्या सोचा, बस ट्री प्लांटेशन कर दें, ये चीज है, ठीक है, ठीक है। To earn green credit participant need to register their environmental activities through a dedicated website. फिर उस एक्टिविटी को क्या किया जाएगा, वेरिफिकेशन किया जाएगा एजेंसी के द्वारा, अभी हमने जस्ट पढ़ा। अ क्रिटिकल कंपोनेंट क्या है इस प्रोग्राम का, ग्रीन क्रेडिट का, कि क्रेडिट रजिस्ट्री बनाना, जिससे आपके कितने क्रेडिट आपने अर्न किए उसको क्या करना है, ट्रैक करना है, ठीक है। क्लियर है टॉपिक, ये कॉन्सेप्ट? किसी को इससे रिलेटेड कोई डाउट? ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड। कितना प्यारा पक्षी है, तस्वीर देखिए इसकी, इतना सुंदर, इतना मनमोहक, इतना प्यारा पक्षी है। ये धीरे धीरे खत्म होने की कगार पर है। जैसे कई बार ये, जैसे ये आजकल टोन आता है ना ये, तो आजकल वो <clears throat> रील वाला दिमाग में चलता रहता है चीजें, है ना, जिसके अंदर में वर्ड बोला जा नहीं जाता, ऐसे कर करके कन्हैया मेरा भैया, है ना, तो ऐसे एक पहुंचा दो पहुंचा चार चार, ऐसे करके बोला जाए। तो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड एक बहुत ही बेहतरीन, एक बहुत ही प्यारा पक्षी जो धीरे धीरे अब खत्म होता जा रहा है। इसकी संख्या ना के बराबर हो गई है।
अब इसके बारे में अगर देखा जाए तो अभी सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने इसी के बारे में जजमेंट देते वक्त वो आर्टिकल 14 और आर्टिकल 21 का जिक्र किया था कि क्लाइमेट चेंज से होने वाले इम्पैक्ट के अगेंस्ट में आपके पास में राइट है आर्टिकल 21 के तहत में। तो हुआ क्या था? <clears throat> हुआ यह है दोस्तों कि ग्रेट इंडियन बस्टर्ड की पॉपुलेशन कॉन्टिन्यूसली क्या हो रही है, कम हो रही है। और इनकी सबसे ज्यादा पॉपुलेशन इस समय पर कहां पर है? गुजरात के अंदर में एंड राजस्थान के अंदर में है। अब सरप्राइजिंगली ये दोनों ही स्टेट में दोस्तों सोलर जो हमारा पावर जनरेशन है वो ज्यादा है। तो क्या किया गया, अब सोलर पावर के जनरेशन के लिए बहुत ही हाई और बहुत ही हाई वोल्टेज की वायर्स लगाई गई, जिनको ट्रांसमिशन वायर बोला जाता है, है ना। तो हुआ क्या कि ये कहा गया कि एक पिटिशन डाली कि ग्रेट इंडियन बस्टर्ड की जो जान जा रही है वो बेसिकली इस कारण से जा रही है क्योंकि वो हाई वोल्टेज वायर से क्या कर रहे हैं, कोलाइड कर रहे हैं, उनका कोलिजन हो रहा है। तो उसके बाद में क्या हुआ, सुप्रीम कोर्ट ने कंप्लीट बैन लगा दिया था उस पूरे रीजन के अंदर में। फिर उसके बाद में यूनियन गवर्नमेंट ने पिटीशन डाली सुप्रीम कोर्ट के अंदर में कि भाई साहब माय लॉर्ड इसको ना रिव्यू कर लीजिए। क्या करिए, इसको रिव्यू कर लीजिए। क्यों रिव्यू कर लीजिए? सबसे पहला हमारी इंटरनेशनल लेवल पर <coughs> कमिटमेंट है रिन्यूएबल एनर्जी को लेकर। हम चाहते हैं कि हमें रिन्यूएबल एनर्जी को क्या करना है, अचीव करना है। दूसरी चीज दोस्तों, उन्होंने ये कहा कि जो कंप्लीट बैन लगाया है पूरे एरिया में, बेसिकली जो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड जहां पर पाए जाते हैं वो बहुत ही छोटे एरिया में पाए जाते हैं, पूरे एरिया में तो मिलते भी नहीं। तीसरा उन्होंने कहा कि जो, जो वायर हैं उनको अंडरग्राउंड करना ये प्रैक्टिकली फीजिबल नहीं है, प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। ये तीन आर्ग्यूमेंट दिए और इसी के बेसिस पर अभी जो सुप्रीम कोर्ट ने वो जो आर्टिकल 14 एंड आर्टिकल 21 से लिंक किया आपका राइट, ये एडवर्स इफेक्ट ऑफ क्या क्लाइमेट चेंज के अगेंस्ट में आपके पास में फंडामेंटल राइट है, उसी से लिंक किया था। तो अभी इसकी फाइनल जजमेंट आना बाकी है, फाइनल जजमेंट आना बाकी है दोस्तों। तो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड एक प्यारा पक्षी जो कि जनरली ग्रासलैंड में आपको देखने को मिलेगा, वो धीरे-धीरे विलुप्त होता जा रहा है। कारण, उसके कारण कई हैं दोस्तों। सबसे पहला जो रीजन है हैबिटेट का लॉस।
हैबिटेट का लॉस क्यों हो रहा है? क्योंकि जो ग्रास लैंड है उनको हम क्या कर रहे हैं, कन्वर्ट कर रहे हैं एग्रीकल्चर फील्ड के अंदर में, जिसके कारण में जो हैबिटेट है उसका लॉस हो रहा है और जिसके कारण में ग्रेट इंडियन बस्टर्ड की पॉपुलेशन क्या हो रही है, कम हो रही है। इवन दोस्तों ग्रास लैंड का कम होना आप जो कार्निवोर्स हैं, शेर, चीता, इनसे भी कनेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि जो हर्बीवोर हैं वो ग्रास लैंड के ऊपर में डिपेंडेंट है। और ग्रास लैंड, अच्छा एक और चीज़ आपको पता होगा कि खुले में भागना, ये मैंने आसाम से रिलेटेड पढ़ाया था, जब आसाम के अंदर में इन्वेजिव स्पीशीज बढ़ रही थी ग्रास वाली, तो मेजर कंसर्न था कि टाइगर, इससे क्या होगा, उसके ऊपर में इंपैक्ट पड़ेगा। ठीक है, दूसरा क्या, इनकी हंटिंग। अभी भी जीवन में कई सारे मूर्ख प्राणी हैं जो क्या करते हैं, इनकी हंटिंग करते हैं। एक है जगह चोलिस्तान, पाकिस्तान के अंदर में, उनको पता है कि ये क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, खत्म होने वाले हैं, फिर भी भैया करेंगे। तीसरी चीज दोस्तों, वही कंक्रीट बनाते जाना, हैबिटेट का लॉस होना, ये सारी चीजें हैं इसी के अंदर में। अब ये पाए कहाँ कहाँ जाते थे? राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र के कुछ एरिया में, आंध्र प्रदेश के कुछ एरिया में एंड कर्नाटका। अभी ज्यादातर कहाँ मिल रहे हैं? सिर्फ और सिर्फ यहीं पर ही देखने को मिल रहे हैं, राजस्थान और गुजरात के अंदर में। ठीक है, ये सारी की सारी चीजें क्या है, आपस में इंटरकनेक्टेड है। तो great Indian bustard critically endangered species है, जिसकी पॉपुलेशन कहा जा रहा है अगर इसका कंजर्वेशन नहीं किया गया तो ये बिल्कुल एक्सटिंक्ट हो जाएगा, विलुप्त हो जाएगा वाइल्ड के अंदर में। कंजर्वेशन प्रोग्राम <coughs> राजस्थान की सरकार और जो यूनियन गवर्नमेंट है दोनों मिलके इसके ऊपर में चला रहे हैं। तो जो फंडामेंटल राइट मिला है ना, adverse impact of climate change के अगेंस्ट में, ठीक है, वो इसी ऑर्डर के तहत मिला है। तो ठीक है, वो अब ये इस आर्टिकल में कहने की कोशिश करें कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने ये, मतलब सुप्रीम कोर्ट ने ये जजमेंट दी, बट अभी इसको जो इलेबोरेटेड जो पूरा इसका इम्प्लीकेशन है वो चीज़ें नहीं मिली हैं। ठीक है, क्लियर है? तो बस यही सारी की सारी चीज़ें इससे रिलेटेड यहाँ पर डिस्कस की गई है, बट बेसिकली आपको ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के बारे में पता होना चाहिए। ठीक है, तो great Indian bustard please note कर लीजिएगा। मैं आपको फिर बता दूं कि ग्रेट इंडियन बस्टर्ड बेसिकली आपको देखा जाए तो कहाँ पर आपको राजस्थान एंड गुजरात में देखने को मिलते हैं और क्रिटिकली इंडेंजर्ड। ये पूरी कहानी मैंने आपको बता दी कि क्यों लॉस हो रहा है, poaching, habitat destruction and predation, ये सारी की सारी चीज़ें हो रही हैं जिसके कारण में सारी चीज़ें हो रही हैं। और मैंने आपको बताया अंडरग्राउंड करना पावर लाइंस को ये प्रैक्टिकली इम्पॉसिबल है, ऐसा बोला। और बोला गया कि भाई जो बैन है वो हमारी जो इंटरनेशनल कमिटमेंट है उसको क्या करेगा, इम्पैक्ट करेगा। ठीक है, <clears throat> तो great Indian bustard Indian subcontinent में देखने को मिलता है, हैवीएस्ट फ्लाइंग बर्ड में है। इसका डिस्ट्रीब्यूशन अगर देखा जाए तो आपको 100 से 150 के आसपास में भारत में आपको देखने को मिलेगा। और अगर सबसे ज़्यादा देखा जाए तो कहाँ पर है, थार डेजर्ट राजस्थान में आपको देखने को मिलेंगे। ये आपके ड्राई ग्रासलैंड और श्रब उन सब में देखने को मिलता है। <clears throat> They breed mostly during the monsoon season when female lay a single egg on open ground. ये प्लीज प्रीलिम्स के लिए जब वो हाथी के बारे में पूछ सकते हैं तो यह भी आपसे पूछा जा सकता है। 12 से 15 साल जीवित रहते हैं, ठीक है। और याद रखिएगा इनकी डाइट अलग अलग डिपेंड करती है। They feed on grass seed, insect like grasshopper, इन सब पे करते हैं। क्रिटिकल इंडेंजर्ड है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन साइट्स, ये सारी चीज़ें इससे रिलेटेड है, ठीक है। क्लियर है ये चीज़, क्लियर है। नेक्स्ट टॉपिक है रेन शॉक। तो आईएमडी अपनी प्रेडिक्शन के साथ में आ गया है और उन्होंने प्रेडिक्ट किया है कि इस बार का जो मानसून है वो नॉर्मल से बेहतर रहेगा। और उसके पीछे जो रीजन उन्होंने बताया कि इस बार ला नीना, एल नीनो का अपोजिट क्या बनेगा, सिचुएशन क्रिएट है जिसके कारण में बारिश बेहतर हो सकती है। अब ये बारिश बेहतर हो सकती है तो ये फार्मर के लिए क्या मैसेज है कि भाई आप अपनी जो बुआई है वो उसी हिसाब से करिए, इसको एक मैसेज लेकर अपनी सोविंग करिए। दूसरा मैसेज क्या है इसके अंदर में, अगर मानसून बेहतर हुआ, बारिश बेहतर हुई, तो हमारे देश में बहुत सारे शहर दोबारा से डूबते हुए नजर आएंगे। जहां पर एक लोटा पानी गिर जाएगा तो वहां पर बाढ़ आ जाएगी। क्या आ जाएगी? बाढ़ आ जाएगी। तो उसके कारण में दिक्कत, दिक्कत क्या होगी, ये इस आर्टिकल में कहने की कोशिश करें कि स्टेट्स की अब जिम्मेदारी है कि वो इस प्रेडिक्शन को ध्यान में रखते हुए अपनी तैयारी शुरू कर दें। <laughs> कितनी प्यारी और अच्छी बात करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है, ठीक है। क्या आप ये चीज समझने की कोशिश कर रहे हो? कह रहे हैं स्टेट्स जो कि ऑलरेडी वल्नरेबल हैं उनको अपने यहाँ पर जैसे जो क्या नाम है सीवेज सिस्टम है, वहाँ पर जो लेक हैं, जो रिवर हैं, जैसे उनको आ, कहीं पर सिल्ट जम गई है, वो उन सबको अब धीरे धीरे क्या करना, उनकी साफ सफाई शुरू कर देनी चाहिए। क्योंकि जैसे ही मानसून आएगा उसके बाद बाद में पानी का जल भराव के सिचुएशन हमें ज़्यादातर देखने को मिलेगी। एक जल भराव ये होता है, पानी भरना होता है कि भाई कैपेसिटी से ज़्यादा ही बारिश हो गई जिसके कारण में क्या है आपको आप कंट्रोल नहीं कर सकते, वो फिर भी एक्सेप्टेबल है। बट आपके फेलियर के कारण में, ठीक, कि सरकार के फेलियर के कारण में आप क्या मैं वो कई बार बोलता हूं ना कि आग लगने के बाद में घर पे क्या में कुआं नहीं खोदा जाता है, तो आपको पहले ही क्या करना पड़ेगा, प्रिपेयर करने की जरूरत है। इस आर्टिकल में वही कहने की कोशिश कर रहे हैं। अगर नहीं करेंगे तो घूम फिरकर वही कहानी होगी जैसे हर साल होता है कि मल्टीपल सिटीज के अंदर में आपको फ्लड जैसी सिचुएशन देखने को मिलेगी और उसके बाद पूरा दोष आरोप प्रत्यारोप शुरू हो जाएगा, जहां पर क्या दिया जाएगा कि भाई साहब जो सीवेज क्लीन नहीं हुआ था, नदी नाले क्लीन नहीं हुए थे, सारी की सारी चीजें हैं, ठीक है। क्लियर है चीज? ये टॉपिक बहुत ही छोटा सा टॉपिक है। बेसिकली दो चीजों को कह रहे हैं, एक गवर्नमेंट को कह रहे हैं और दूसरा फार्मर को कह रहे हैं कि भाई अब मानसून है तो आप सभी जानते हैं कि हमारे देश में मैक्सिमम जो खेती है वो रेन फेड है। किसके ऊपर में डिपेंडेंट है? आपके बारिश के ऊपर में डिपेंडेंट है। और दूसरे तरफ गवर्नमेंट के ऊपर में, यानी कि स्टेट्स को अब अपने अपने एरिया में तैयार होना चाहिए। लेकिन कहाँ से तैयार होंगे? सभी के सभी तो आजकल इलेक्शन मोड में लगे हुए हैं। लेकिन ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। समझ में आ रहा है आप सभी को? करना तो चाहिए कृष्णा जी, वाटर कंजर्वेशन के तो बहुत सारे प्रोग्राम्स चलाए जा सकते हैं, करना तो चाहिए, बट चाहिए और होने में बहुत बड़ा फर्क है ना मेरे प्यारे दोस्त, वाटर कंजर्वेशन से रिलेटेड। अब आपको सोचिए, अगर हर एक गांव में, हर एक पंचायत में क्या किया जाए, तालाब बनाया जाए, तालाब को साफ कर लिया जाए, वहां पर पानी को स्टोर किया जाए, तो कितनी बढ़िया बेहतरीन चीज है। जरूरी थोड़ी है कि भैया किसी एरिया में पानी ना आए, अकाल पड़ जाए तभी पॉन्ड खोदे जाएंगे। आप प्रोएक्टिव भी तो हो सकते हैं, बट नहीं होते हैं, है ना। नो, है ना। जैसे ही प्रोएक्टिव की बात आए, जैसे ही बात आए कि क्या नाम है, क्या नाम है, थोड़ा सा गवर्नेंस के ऊपर में ध्यान दिया जाए, नो नो है। और जैसी बात करोगे आपकी क्या नाम है, क्यों ना सैलरी बढ़ा ली जाए, तो क्या कहेंगे, या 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 ओ या या या, है ना, वो वाला सिस्टम है याद करने का। बढ़िया, क्लियर है। हाँ शिवानी, मुझे ध्यान है कि मुझे एक वीडियो बनानी है, बनाएंगे, चिंता मत करिए। ला नीना और एल नीनो, सिंपल सी बात समझ लो, ला नीना में बारिश होती है, एल नीनो में बारिश नहीं होती है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, क्लियर है। नेक्स्ट टॉपिक अभी आप पढ़ोगे तो हैरान परेशान, मेरी जान, सब परेशान रह जाओगे। आपको पता है डब्ल्यू एच ओ क्या कहता है कि हर एक हजार पर एक डॉक्टर होना चाहिए, हर एक थाउजेंड लोगों के ऊपर में एक डॉक्टर होना चाहिए। लेकिन गवर्नमेंट का जो डाटा अगर आप देखेंगे, मैं बड़े जिम्मेदारी से बता रहा हूं, गवर्नमेंट का मिनिस्ट्री का डाटा मैंने दो जगह से कंफर्म किया, ये डाटा है कि नहीं है। पता है आपको गवर्नमेंट का डाटा क्या कहता है कि हमारे यहां पर एक डॉक्टर है आठ सौ चौंतीस पॉपुलेशन के ऊपर में, जो कि बेटर है, बेहतर है किससे, डब्ल्यू एच ओ के रिकमेंडेड रेशो से भी। सो ब्यूटीफुल, सो एलिगेंट है।
<laughs> ये आर्टिकल क्या कह रहे हैं कि हमारे देश में जो पुअर डॉक्टर पॉपुलेशन रेशियो है उसको हमें बेहतर करने की ज़रूरत है और उसको बेहतर करने के लिए सेंटर एंड स्टेट रिलेशंस को भी बेहतर करना पड़ेगा, जिससे हेल्थ के स्फेयर में काम किया जा सके। आप सभी जानते हैं कि कॉन्टिन्यूसली हम क्या करते हैं, न्यू एम्स की अनाउंसमेंट करते रहते हैं, बट ये किसी चीज़ से नहीं छुपा है कि हमारे देश में सबसे बड़ा चैलेंज है डॉक्टर एंड पॉपुलेशन के बीच का जो गैप। और ख़ास तौर पे जब हम रूरल एरिया में जाते हैं तो ये तो हमें और ज़्यादा क्या है परेशानी वाला सबब देखने को मिलता है। अर्बन एरिया में तो फिर भी प्राइवेट हॉस्पिटल्स, क्लिनिक ये सब देखने को मिल जाएंगे। जब आप रूरल इंडिया में जाते हैं तो वहाँ पर तो 40-40 किलोमीटर दूर, 50-50 किलोमीटर दूर आपको क्या करना पड़ता है, जाना पड़ता है अपने इलाज के लिए, ट्रीटमेंट के लिए। और इमरजेंसी वाली सिचुएशन हो जाए तो क्या नाम है, ये बहुत ही बड़ी चीज़ हो जाएगी, ठीक है। जैसे कि आप सभी ने ध्यान दिया होगा कि मैंने आपको बताया था कि हमारे एरिया से हमें डॉक्टर को अगर दिखाना है इमरजेंसी में तो बलरामपुर जाना पड़ेगा या फिर दूसरी तरफ में बहराइच की तरफ में। अब वो अपने आप में ही 3 से 4 घंटा ले लेगा अपने आप में, ठीक है। <clears throat> तो एक तो ये बहुत बड़ा इशू है मेरे प्यारे दोस्त, ठीक है। तो ये रेशो क्या है, है ना, क्या है, यही एक इशू इस समय पर चल रहा है। आप सिर्फ एम्स जैसे हम अनाउंस कर रहे हैं कॉन्टिन्यूसली, आपको ध्यान होगा कि 2006 के अंदर इस समय अभी कितने एम्स हैं, 20 के आसपास में एम्स हैं। लेकिन एम्स को लेकर, हॉस्पिटल्स को लेकर सेंटर स्टेट के बीच में आपस में क्या एक दूसरे के साथ में कॉन्फ्लिक्ट ज़्यादा मतलब ज़्यादा चल रहा है रादर देन एक दूसरे के साथ म्यूचुअल कोऑपरेशन। आप ये चीज़ देखिए कि हेल्थ जैसे टॉपिक के ऊपर में भी कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है। बल्कि हमारे यहाँ पर मैं इस चीज़ को समझा रहा हूँ, बार बार आपको समझा रहा हूँ। उस दिन भी मैंने अफोर्डेबल और एक्सेसिबल के अंदर हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर की बात की थी कि इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ साथ में sufficient number of doctors, health के सिस्टम अवेलेबल नहीं है। तो ये क्या करना पड़ेगा, इसके अंदर में सुधार करने की ज़रूरत है, तभी जाकर हम क्या कर पाएंगे, जो हमारी जो इतनी बड़ी पॉपुलेशन है उसको हम बेहतर फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करा पाएंगे, पहली बात। प्लस में वो फैसिलिटीज़ अफोर्डेबल भी होनी चाहिए। आप बड़े बड़े चेंटी नेशनल, चोर्टिस और पैक्स फैक्स नाम की कोई भी हॉस्पिटल्स बना लें, नो डाउट वो ज़रूरत पड़ने पर हेल्प करते हैं, but they are very costly. तो ये भी चीज़ हमें देखना पड़ेगा कि उनको कैसे अफोर्डेबल बनाया जाए। तो दो ऑप्शन है, या तो आप उनको रेगुलेट कर लीजिए, या तो गवर्नमेंट की जो फैसिलिटीज़ है उनको क्या करिए, आप बेहतर कर लीजिए, जिसके कारण बाय डिफॉल्ट क्या, बाय डिफॉल्ट पर्सन को बाय फोर्स इनके पास में ना जाना पड़े, ठीक है। क्लियर है, ये चीज़ आप समझ रहे हैं। अब यहाँ से क्वेश्चन कैसा बनेगा, क्वेश्चन पूछा गया ज्योत्सना के द्वारा कि सर यहाँ से क्वेश्चन क्या बनेगा। यहाँ से क्वेश्चन बनेगा कि <clears throat> डेमोग्राफिक डिविडेंड के जो बेनिफिट्स हैं उसको एक्सेस करने के लिए हमें हेल्थ और एजुकेशन के ऊपर में ज़्यादा क्या करना चाहिए, फोकस करना चाहिए।
अब जब ये क्वेश्चन बनेगा तो आपको ये पॉइंट्स देखने पड़ेंगे। मैं ये चीज समझा समझा कर थक चुका हूं दोस्त कि डायरेक्ट क्वेश्चन कभी भी नहीं बनते हैं। बेसिकली ये आर्टिकल्स आपके लिए इंपॉर्टेंट है। जब आप आयुष्मान भारत की बात करेंगे, यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज की बात करेंगे, हेल्थ फैसिलिटीज की बात करेंगे, कोविड जैसे दोबारा कोई पेंडेमिक क्राइसिस आता है तब बात करेंगे, तो वहां पर आप क्या करेंगे, इन सब का एक्सप्लेनेशन देंगे। वहां पर आप सभी क्या करेंगे, इन सब चीजों को वहां पर शो करेंगे, वहां पर इनके बारे में आप लिखेंगे। दोस्तों समझ रहे कि क्वेश्चंस जो हैं वो इंटी इंटीग्रेटेड या कह लीजिए इंटर रिलेटेड क्वेश्चंस बनेंगे, तो वहां पर आपको ये समझ में आना चाहिए कि यहां से क्या लिखना है। अब आपको ये जो चीज है वो लिखना पड़ेगा कि रूरल एरिया में क्या इश्यूज हैं। अब आप चीज ये देखिए, सपोज करिए कि जैसा कोविड की सिचुएशन अर्बन एरिया में थी 0.1%, ऐसी सिचुएशन अगर भारत के ग्रामीण क्षेत्रों में भी हो गई होती तो क्या हमारे पास में वहां पर वो सुविधाएं हैं? नहीं है। तो इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करना ये वाली सबसे बड़ी चीज़ है। ठीक है, ठीक है, क्लियर है ये चीज़ जो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं। और दूसरा फिर यहां पर इस एम्बिट में आ सकते हैं कि सेंटर स्टेट रिलेशंस, एटलीस्ट जो स्फेयर बिल्कुल डायरेक्टली इंपैक्ट कर रहा है ह्यूमन को, हमें क्या करना चाहिए वहां पर सेंटर स्टेट रिलेशंस आपस में जो डिफरेंसेस उनको भूल कर लोगों की बेहतरी के लिए काम करने की जरूरत है। ठीक है, क्लियर है, क्लियर है टॉपिक। ठीक है, तो the idea of starting a number of all India Institute of Medical Sciences AIIMS across the country certainly comes from a clear need, जहां पर आप गैप को फिल करना चाहते हैं डिमांड एंड सप्लाई के। डॉक्टर पेशेंट रेशियो इनसफिशिएंट है। 2003 में सेंट्रल गवर्नमेंट ने अनाउंस किया था प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा योजना, जिसका मेन ऑब्जेक्टिव था इसी चीज को फिल करना। 2006 के अंदर में प्रधानमंत्री सुरक्षा योजना, स्वास्थ्य सुरक्षा योजना got off the ground and total 6 AIIMS like medical institution were created in the country. अभी कितने हैं? 20 के आसपास में एम्स हैं। बट मेरे दोस्त प्लीज समझिए कि एम्स से ही चीजें सुधरेंगी नहीं, आपको डिस्ट्रिक्ट लेवल पर, लोकल लेवल पर भी बेहतर हेल्थ केयर फैसिलिटीज क्रिएट करने की जरूरत है। No doubt these institution have created plentiful opportunities for student and advanced the goal of taking affordable health care education beyond metros, but इसके अंदर में और ज्यादा हमें सुधार करने की जरूरत है। अब सुधार क्या-क्या करने की जरूरत है? आप जो डॉक्टर्स के जो नंबर हैं उनको इंक्रीज कर सकते हैं by increasing number of seats, medical colleges, but इसका भी हाल इंजीनियरिंग जैसा ना हो जाए। जैसे इंजीनियरिंग के कॉलेजेस एक एक दूसरी दूसरी जगह पर जाकर क्या हैं, खुल गए हैं, वैसे ना हो। एटलीस्ट अगर डॉक्टर बने तो डॉक्टर इलाज कर सके, मैक्सिमम इंजीनियर के साथ में परेशानी है कि वो सिर्फ नाम के लिए इंजीनियर हैं, लेकिन वो क्या करेंगे, काम के लिए इंजीनियर नहीं है। तो अगर डॉक्टर्स के नंबर ऑफ सीट्स आप इंक्रीज कर रहे हैं तो वहां पर जो क्वालिटी वो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। दूसरी चीज यहां से अगर देखी जाए मेरे प्यारे दोस्त, इंफ्रास्ट्रक्चर उसको इंक्रीज करने की जरूरत है, और खास तौर पे रूरल इंडिया के अंदर, जिससे लास्ट में आप लिखेंगे हेल्थ फैसिलिटीज क्या है, इक्विटेबल हो, आप कहीं से भी बिलोंग करते हो आपको इजीली एक्सेस मिले, एक्सेसिबल भी हो एंड अफोर्डेबल भी हो। ये तीनों चीजें फिर एश्योर करेंगी क्वालिटी, ठीक है, क्लियर। ये है आपका। तो जब भी आपके मान के चलिए किसी भी एग्जाम के अंदर में मेंस में क्वेश्चन आएगा, इंटरव्यू क्वेश्चन आएगा, तो इस एस्पेक्ट में आप क्या करेंगे, ध्यान देंगे, ठीक है, क्लियर है। Affordability and accessibility, these two are keywords you should mention in your exam wherever healthcare related question will come. Affordability and uh, accessibility, ठीक है, clear. Next topic and last topic, we have already uh, discussed this topic many times, heat waves. So ठीक है, आप सभी जानते हैं कि हीट वेव्स की प्रेडिक्शन कॉन्टिन्यूसली चल रही है। अभी सिर्फ अप्रैल चल रहा है और अप्रैल में सिचुएशन बहुत ज़्यादा ख़राब चल रही है और कहा जा रहा है कि ये सिचुएशन और ज़्यादा ख़राब होगी आने वाले समय में। हीट वेव्स और ज़्यादा क्या करेंगे, इंक्रीज होने वाले हैं। तो हीट वेव से फाइट कैसे करना है, तो सबसे पहली बात तो हीट वेव्स की डेफिनेशन, आईएमडी बार बार कहता है कि भाई इन इन सिचुएशन में हीट वेव्स डिक्लेयर किया जा सकता है, अभी देखेंगे। प्लस में short term and long term दोनों तरीके से आपको क्या करना पड़ेगा, प्लान करना पड़ेगा। थर्ड चीज कि क्या में स्टेट्स अपने अपने क्या करें, हीट से रिलेटेड एक्शन प्लान बनाएं। ये आपको ध्यान होगा कि लास्ट ईयर ही एडवाइजरी जारी की गई थी कि सभी के सभी स्टेट हीट वेव से कैसे फाइट किया जाए, उसके लिए क्या करें, अपना पूरा का पूरा एक्शन प्लान बनाएं। तो अभी जरूरत है पूरे पैन इंडिया ऐसे प्लान को इंप्लीमेंट करने की भी, एंड प्लस में short term and long term दोनों प्लानिंग होनी चाहिए। मैं बार बार आपको कह रहा हूं, अभी आज अगर हीट हो गई है तो आप ये नहीं कहेंगे कि भैया ये कंक्रीट की रोड है, इसको कल से क्या करो, बंद करो, मिट्टी की रोड बनाओ। नहीं, अभी आपको इमीडिएट सॉल्यूशन देखना पड़ेगा। इमीडिएट सॉल्यूशन कई सारे हो सकते हैं, जैसे आ, क्या नाम है, इंश्योरेंस में बेनिफिट, वर्क में बेनिफिट, जैसे एक आपने देखा होगा उस समय पर स्कूल को बंद करना एक बड़ा लॉजिकल उसमें आया था कि हीट वेव्स, ये सारी चीजें, क्योंकि आप ये चीज समझिए, आप नहीं समझ पा रहे हैं कि भारत के 60 टू 70 परसेंट जो वर्क फोर्स है वो क्या है, मैनुअल लेबर करती है खुले में। अब वहां पर अगर हीट वेव होगी तो डायरेक्ट उनकी हेल्थ के ऊपर में इंपैक्ट पड़ता है।
तो हेल्थ उनकी क्या हो सकती है, खराब हो सकती है। दूसरी चीज क्या होगा, एफिशिएंसी भी कम होती है। ये चीज तो आपने नोट की होगी कि जब आप गर्मी में बैठकर कहीं पढ़ रहे हैं तो आपका मन नहीं लगता अपनी पढ़ाई के अंदर में, तो इसीलिए क्या है, एफिशिएंसी भी कम होगी। और ये दोनों चीजें मिला, अब हीट वेव डायरेक्टली आपके एग्रीकल्चर के भी ऊपर में इंपैक्ट करेंगी, आपकी एग्रीकल्चर यानी कि प्रोडक्टिविटी के ऊपर में भी इंपैक्ट करेंगी। तो आपको क्या करना है, ultimate solution short term and long term दोनों देखना है। क्या है देखना है, short term and long term दोनों देखना। तो याद रखिए हीट वेव्स क्या होते हैं, तो आईएमडी की तरफ से जो डेफिनेशन है हीट वेव की, वो क्या करते हैं अलग अलग रीजन की। जैसे आप देखेंगे वही कहते हैं कि अगर मैक्सिमम टेम्परेचर स्टेशन के अंदर में 40 डिग्री सेल्सियस हो जाए और ज्यादा हो जाए, ठीक है, और प्लेन्स के अंदर में 37 डिग्री से, मतलब ये क्या नाम है आपका स्टेशन और प्लेन्स के अंदर, और कहां पर आपका coastal area and 30 degree Celsius आपका कहां पर होगा, हिल्स के अंदर में। तो इसके बेसिस पर उन्होंने यानी कि हिल, प्लेन और कोस्टल एरिया को उन्होंने डिफाइन कर दिया। तो याद रखिएगा हीट वेव जब कहा जाएगा कि किसी भी स्टेशन पर अगर 40 डिग्री सेल्सियस और ज्यादा है इन प्लेन्स, 30 डिग्री सेल्सियस और उससे ज्यादा है कोस्टल एरिया में, और 30 डिग्री सेल्सियस और मोर है कहां पर आपके हिल्स के अंदर में, तो आप क्या करेंगे वहां पर डिक्लेयर कर देते हैं हीट वेव्स। मैं फिर आपको बता रहा हूं 40 डिग्री सेल्सियस, 30 डिग्री सेल्सियस कहां पर हिल्स का, और कोस्टल एरिया का कितना है 37 डिग्री सेल्सियस और उससे ज्यादा। ये कंडीशन के बेसिस पर हीट वेव डिक्लेयर कर देते हैं। अब हीट वेव की सीवियरिटी हम कब बताते हैं कि अगर नॉर्मल टेम्परेचर से कितना ज्यादा है। एक नॉर्मल हीट वेव होता है, एक सीवियर हीट वेव होता है। तो नॉर्मल हीट वेव कब होगा, जब जो टेम्परेचर नॉर्मल रहना चाहिए उससे 4.5 से 6.4 डिग्री सेल्सियस ज्यादा हो जाए। और अगर सीवियर हीट वेव है तो डिपार्चर अगर बहुत ज्यादा हो जाए, इससे भी ज्यादा बढ़ जाए, तो हम सीवियर हीट वेव कहते हैं। मान के चलिए नॉर्मल अगर टेम्परेचर कहीं पर 20 डिग्री रहता है तो वहां पर अगर कंटिन्यूसली क्या हो जाए 26 डिग्री सेल्सियस रहने लग जाए तो हम कहेंगे क्या भाई साहब हीट। मैं एग्जाम्पल दिया मैंने, वैसे तो 40 और इसके ऊपर में जाएंगे अलग अलग एरिया के हिसाब से। तो heat wave declaration could also be based on actual maximum temperature. For example maximum temperature heat wave जब होगा जब 45 डिग्री सेल्सियस आ जाए, सीवियर हीट वेव जब कहेंगे जब 47 डिग्री सेल्सियस आ जाए। तो ये तीनों क्राइटेरिया का क्या किया जा सकता है, यूज किया जा सकता है अलग अलग एरिया में हीट वेव्स को डिक्लेयर करने के लिए। मैं फिर कह रहा हूं, एक एरिया वाइज, दूसरा क्या नॉर्मल टेम्परेचर से कितना ज्यादा है, और एक क्या फाइनल टेम्परेचर कितना ज्यादा है। ये तीन क्राइटेरिया यूज किए जाते हैं हीट वेव्स को डिफाइन करने के लिए। अब हीट वेव्स क्यों हो रही हैं? हीट वेव्स के क्या में वीरेंद्र, मेरे ख्याल में मैंने कल खुद, मेरे को मैं हैरान हूं कि अभी तक क्वेश्चन मेरे गए नहीं। मैंने इतनी मेहनत करके साढ़े चार घंटे की रिकॉर्डिंग करी है, साढ़े तीन घंटे की। तो देखता हूँ, पूछता हूँ कि क्यों नहीं हो रहा, गया क्यों नहीं, रिकॉर्ड करने के बावजूद क्यों नहीं गया, ये देखना पड़ेगा। तो हीट वेव्स हो क्यों रहा है? हीट वेव्स दोस्तों क्लाइमेट चेंज के कारण में, रैपिड अर्बनाइजेशन के कारण में, कंक्रीट स्ट्रक्चर के कारण में, आप नेचुरल जो लैंडस्केप है फॉरेस्ट को ख़त्म करते जा रहे हैं, लेक्स, पॉन्ड, इनका इंक्रोचमेंट होता जा रहा है। आप क्या कर रहे हैं, इसके कारण में एनर्जी का कंजम्पशन इंक्रीज हो रहा है, कूलिंग एजेंट्स का यूज हो रहा है, जिसके कारण में क्या होता है और ज़्यादा आपका हीट क्रिएट हो रहा है। अब इसका नेगेटिव इंपैक्ट क्या पड़ता है, आपकी वर्कर की जो एफिशिएंसी है वो रिड्यूस होगी, आपके वर्कर की जो हेल्थ है उसके ऊपर में इंपैक्ट पड़ेगा, हीट स्ट्रोक, हार्ट अटैक, ये सारी चीज़ें होंगी, ठीक है। उसके कारण में क्या होता है, आपकी जो सॉइल की फर्टिलिटी उस पर इंपैक्ट पड़ेगा, हीट वेव से आपके जो रेनफॉल है उसके ऊपर में भी इंपैक्ट पड़ेगा, इवन दोस्तों जो आपकी फसल है एग्रीकल्चर उसके ऊपर में भी इंपैक्ट पड़ेगा, ठीक है। चीज़ क्लियर है। अब यहाँ पर सॉल्यूशन क्या हो सकता है? सॉल्यूशन दोस्तों दो टाइप के होंगे, एक लॉन्ग टर्म और एक शॉर्ट टर्म। तो शॉर्ट टर्म क्या हो सकता है भाई, इमीडिएटली कैसे रिलीफ पहुंचाई जाए, जैसे फॉर एग्जांपल जो आउटसाइड वर्क है उनको कैसे रिलैक्स किया जाए, आप जो वर्किंग आवर हैं उनको चेंज कर सकते हैं। कोई बीमार होता है तो इंश्योरेंस के अंदर में आप हीट वेव्स के थ्रू बीमारी को भी क्या कर सकते हैं, इंक्लूड कर सकते हैं क्लेम के लिए। आप जगह जगह पर पानी के जो प्याऊ हैं, जो पीने की सुविधाएं वो कर सकते हैं। ये सारी चीजें आप कर सकते हैं शॉर्ट टर्म में इमीडिएटली। और लॉन्ग टर्म के अंदर में क्या देखा जाए तो लॉन्ग टर्म के अंदर में सॉल्यूशन क्या होगा, अर्बनाइजेशन को कैसे प्लान किया जाए, कैसे कंक्रीट का जो स्ट्रक्चर है उसको रोका जाए, प्लस में कैसे अफॉरेस्टेशन, प्लांटेशन, लेक, इन सबको रिस्टोर किया जाए, ये सब लॉन्ग टर्म में सॉल्यूशन होंगे। साथ में दोस्तों लॉन्ग टर्म में ये भी क्या कि पूरे इंडिया के अंदर में स्टेट वाइज, इवन दोस्तों और डिटेल में जा सकते हो तो डिस्ट्रिक्ट वाइज क्या करना चाहिए, हमें प्लान बनाने की अब आवश्यकता है। इवन आप एग्रीकल्चर के अंदर में लॉन्ग टर्म के अंदर में देखा जाए तो आप ऐसी खेती करने की कोशिश करिए जो एग्रीकल्चर की क्या है, रिसिलियंट है, ठीक है, क्लियर है, ठीक है, समझ रहे हैं ना, हीट वेव्स और उसके बीच में तो ये सारी की सारी चीजें हैं इसी के अंदर में, ठीक है। तो वो ये कह रहे हैं कि मेजर्स कैसे होने चाहिए, आप फॉरकास्ट को यूज करें, लोगों को जैसे अर्ली वार्निंग सिस्टम, आप पब्लिक को गैदरिंग से रोकना, रिलेवेंट अथॉरिटीज को इन्फॉर्म करना, एजुकेट करना पब्लिक को कि इंफॉर्मेशन कैसे कूलिंग सेंटर्स बनाए जाएं। आप देखेंगे हीट वेव से related building heat shelters, cooling centres and clean drinking water provide करना जिसे डिहाइड्रेशन ना हो, ये शॉर्ट टर्म में हो गया। और लॉन्ग टर्म में देखा जाए तो क्या किया जाएगा, आप वहां पर जैसे शॉर्ट टर्म में क्या adequate number of trained health care worker होने चाहिए, सप्लाईज इंक्रीज होने, क्योंकि आने वाले समय में हीट रिलेटेड इलनेस बढ़ने वाली है। और लॉन्ग टर्म में सॉल्यूशन कैसे, जब tree planting, heat resistant building material, urban में हीट आइलैंड ना बने, कूल रूफिंग टेक्नोलॉजी, इंडोर कैसा होना चाहिए, सोलर अब्जॉर्प्शन, ये सारी चीजें क्या है, ये लॉन्ग टर्म के अंदर में सारी चीजें हो गई। क्लियर है, समझ रहे हैं ना ये चीज, मतलब long term and short term समझ में आ रहा है ना प्रॉब्लम, ठीक है, short term and long term problem clear है। हीट वेव से रिलेटेड क्वेश्चन आएगा ही आएगा दोस्तों इस बार मेंस के अंदर में आपके लिए, ठीक है।
तो आज के सेशन में इतना ही था। आई होप आप सभी ने, ठीक है, सेशन को बहुत ही अच्छे तरीके से क्या किया होगा, एंजॉय किया होगा। और अगर एंजॉय किया है तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करना ना भूलें। मैं मेजर जो क्या मैं आपसे उम्मीद करूंगा कि आप सभी के सभी मैक्सिमम टू मैक्सिमम इसको शेयर करें। तो मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक अपना ध्यान रखिएगा, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए। देखिए अगर न्यूज़ एनालिसिस देख लिया तो पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि फिर आप अपना टाइम दोबारा क्यों वेस्ट करना चाहते हैं, ठीक है। आप एटलीस्ट एक बार ये करके एक बार किसी मंथली मैगजीन को उठा के देखिए, आपको मैक्सिमम टॉपिक पढ़े हुए ही मिलेंगे। तो मिलेंगे आपको अगले सेशन में, तब तक अपना ध्यान रखिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए। और ये दोस्तों हमारा बैच है, इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं PRTLIVE code use करके। आप StudyIQ IAS पर चाहे लॉन्ग टर्म, चाहे शॉर्ट टर्म, चाहे ऑप्शनल, किसी बैच को ज्वाइन करें तो PRTLIVE code use कर सकते हैं। आप ये इंस्टाग्राम आईडी, ये सारी चीज़ें इनको ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you so much. अपना ध्यान रखिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए। बाय बाय, टेक केयर दोस्तों, जय हिंद।